हेलो स्टुडेंट्स आप देख रहे हैं ब्रेंड फोर टेक्निकल एजपिशन आज हम बात करेंगे क्रोप प्रडेक्शन के बारे में जो हमारे साइंस का पहला चेप्टर है क्रोप प्रडेक्शन एग्रिकल्चर इजा ओल्डेस्ट प्रोफेशन राइस एंड वीट है विन जा रहा है जैसे चावल हुआ गेहुँ हुआ प्लांट ग्रोण टू अप्टन बेरियस फूड प्रोड़क्ट लाइक सीरियल प्रोफेशन और प्रोड़क्ट लाइक कॉटन एंड जूट जैसे हमारा अनाज हो गया डाले हो गई तेल हो गया चीनी फल सबजी यह सारी खान कर अन्तरक्र गए जिजों फसलों के अन्तरक्र गई न इन यूर जोंत जोंत है जैसे हमारा कौटन हो गया यह यह सारी चीजह हमारे करोड क्रॉप margal 대ond का है क्रोड़क्ट न रोक जगतन है नहींगारोड ग्रोंकों आल प्रोड़क्ट सेवार्ड यय द दीनियू प्लांट्स को ग्रो करते हैं जिनका बहुत सारा परपज होता है क्रॉप्स या खाने के यूस में तो होता ही होता है लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे इसके परपज होते हैं जिसके बारे में हम डीटेल से पढ़ेंगे अनिमल्स और रेस्ट एनिमल्स आर रेस्ट एनि एस ते और फूद प्रोड़क्स लाइक एक्स और मिल्क प्रैक्टिस ऑफ ग्रोण ग्रोइंग क्लॉप्स इसकाल अग्रिकल्चर जैसे जानबर अब जानबर भी हमें बहुत सारा यूसफुल होते हैं हमारे लिए जैसे उनसे कि यूजफुल होते हैं अब बात करेंगे हम सबसे पहले क्रोप्स की अब क्रोप्स क्या होती हैं रहरर ग्रोण इनायडा सेम काइन औरग्रोण इंकल्टिबेटिडडर क्रोड़् ऐसे कोई भी पौधा हुए कोई भी प्लांट हुआ जब एक से जाधा अमाउंट में मतलब उसको एक से जाधा जगह में उगाया जाता है या प्लांटिर किया जाता है लगाया जाता है तो वो प्लांट हम फसल के रूप में मानते हैं या उस प्लांट को हम फसल कहते हैं जैसे गेहूं है तो गेहूं का अगर एक पौधा है तो वो हमारा क्रॉँस नहीं हो सकता है लेकिन गेहों के बहुत सारे प्लांट्स लगा दी जो मिलियांस रिया खेत में बहुत सारे इंसके चिंदिदें नहीं कर सकते हैं तो इसको प्रॉप बोलते हैं ये क्रॉप जो होती हैं मेली फॉर टाइप होती है हो गई कैस्च क्रॉप्स हों गही और हरिक अटारी केस्ट फेल रोगुशन और फूर्ट क्रॉप क्रॉप्स का गह 핫ade कि तो फूर्ट क्रॉप्स गर्जिज में हमारी जो चीज़े होती है दल्हनी ऐा अगार आती चीनी है यह सारे अनाज यह सारे हमारे food crops के अंतरगत आते हैं, cash crops it is grown the commercial purpose, example, zoot, sugarcane, cotton, rubber etc, यह चीजें, जिसे जूट हो गया, sugarcane हो गया, cotton हो गया, rubber हो गया, यह सारी हमारे cash crops के अंतरगत आते हैं, now plantations we will talk about, rubber, tea, coffee and spices are grown on the plantations, so these cash crops are often called the plantations crop, अबदी जार cultivated होना large scale, rubber हो गया, tea हो गया, coffee, masala, यह सारी चीजें बहुत बड़ी मात्रा में इनका उत्पादन किया जाता है, तो यह चीजें plantations crop के अंतरगत आती हैं, अब हम बास करेंगे, horticultures क्या होता है, horticultures is a branch of the agriculture that deals with the technology of growing plants, यहनी हम plants को किन नई-नई techniques से grow कर सकते हैं, ऐसी कौन से techniques है जिससे हम फलों को, सबजीयों को, यह crops को grow कर सकते हैं, यह चीज होटरी गल्चर क्रॉप्स के अंतरगत आती हैं, अब इस होटरी गल्चर में कौन-कौन से crops grow कर सकते हैं, को कम से प्रांत को ग्रोग कर सकते यहली we will define here it deals with cultivation it deals with the cultivation of medicinal plants fruits vegetables nuts herbs spirit mushroom etc crop that are grown under the supervision of the farm arts in large field is called the cultivated crop जैसे medicine plants हो गए या हमारे nuts हो गए spirits हो गए mushrooms हो गए यह सारी फसले जो है जो बहुत क्रिटिकल तरीके से grow की जाती है उनकी बात करते हैं हम यहाँ पे इसके बाद में हम बात करेंगे crops can be classified on the basis of the seasons in which they grow and climatic conditions, temperature, humidity, rainfall very form one region to another अब बात करते हैं कि जो crops होती है किस तरीके से grow करती है इनके लिए temperature का भी एक एहम role होता है temperature हो गया humidity हो गई, rainfall हो गई यह चीजें जो हैं यह components जो हैं वो हमारे crops में एक important role play करते हैं without इनके तो हम फसलों की या crops की करना नहीं कर सकते हैं क्योंकि temperature के according ही हमारे हाँ fossils का production होता है कुछ जगह ऐसी होती है जहाँ temperature का बहुत अहम रोल होता है जैसे ठंडी जगहों में जो होती है वो अलग crops होती है गरम places पे अलग crops होती है और बरसा वाले छेत्रों में अलग crops पाई जाती है कम बरसा वाले छेत्रों में अलग crops पाई जाती है तो इसके according हम बहुत सारी चीजे हैं जो इनका humidity है temperature है बरसा है इनका एक important role होता है अब बात करेंगे agricultural practices किस तरीके से हम करते हैं किस तरीके से हम इसको अपने लाइक बनाते हैं किस तरीके से हम इसमें ज्यादा से ज्यादा crop production कर सकते हैं तो गेट अ बेटर एंड क्वाइटिटी वाइज अ फार्मर फॉलो जबर प्रैक्टिस ओवर अ पेरियेड आफ ताइम किस तरीके से हम इनके qualities को बढ़ा सकते हैं स्याद की fertility को बढ़ा सकते हैं इस आर बेशिस प्रैक्टिस नमबर वन पहले चीज में क्या है मारे पास स्याद प्रप्रप्रेशन फॉर दे कल्टिवेशन बाफ वाइज स्याद को बढ़ा है लाइक बन जाती है इसके बाद थार्ड चीज है एडिंग फर्टिलाजर इसमें हम फर्टिलाजर को भी एड करते हैं अब हम बात करेंगे उसके सी चाहिए कि जो हमने बीज बोया है वो ग्रो करेगा प्लांट बनेगा तो उसके लिए पानी की भी जरूरत होगी तो हम उसको प्रॉपर अमांट में इरिगेशन भी करेंगे प्रॉपर अमांट में उसको पानी भी देंगे अगर हम पानी नहीं देंगे तो वो प्लांट जो है वो सूख जाएगा पांचमी चीज़ में आती है वीडिंग वाइदा खुर्पया और हौरो वाइदा यूजिंग वेड़ साइट्स क्रॉप प्रडेक्शन वाइदा स्प्रेइंग पेस्टिसाइड्स इंसेक्टिसाइड्स जैसे घरपतवार हो गया घास निकालना हो गया तो यह सारी चीज़ says by spraying of a pesticide इसमें हम जो इंसेक्ट लग जाते हैं या इनमें जो हानीकारक जीवत्पन निया कीडए मकोड़े हो जाते हैं उनको खतम करने के लिए हम वस、、नों को बचाने के लिए insectricide का यूज करते हैं harvest with the help of the sick skull and harvesters हम इसको किस तरीके से काटेंगे Threshing by the thresher भुसा बनाने के लिए हम thresher का यूज करते हैं और combines का भी यूज करते हैं Storage in a swell and granaries अब हम किस तरीके से इसको store करेंगे जो हमारी मिट्टी होती है या हम फसनों में जो production होता उसको किस तरीके से product करते हैं तो यह सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं हमारे swell production के ओपर या हमारे preparations के ओपर या हमारी तयारी कैसी है अब बात करेंगे swell preparations जो पहली चीज़ थी उसके बारे में बात करने जा रहे हैं It is the first step to anchor the roots of the plant provide the oxygen, minerals, nutrients and water to the roots microorganism, snails, earthworm, other microorganisms live in swell and make it fertile the quality and yield the crops depend on the type of the swell swell preparations involve involve the following three steps बात करेंगे हम जो swell है वो किस तरीके से इसमें कितनी मात्रा में nutrients मिले हुए हैं काउं सी मात्रा में कितनी चीज़ें मिलानी हैं और क्या-क्या microorganism पाए जाते हैं जैसे केंच्वे हो गए, earthworms हो गए या स्नेल हो गई तो कुछ इंसेक्स जो होते हैं वो हमारी स्वेल के रिए useful होते हैं तो ऐसे कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिसे हमारी क्रॉप जो है वो अच्छी होगी सबसे पहले चीज़ आती है प्लोईं यानि खेद जोतना प्रोसेस आप दा लूजिंग अद टर्णिंग और स्वेल इस काल दा टेलिंग या प्लोईंग दिस दन वा दे यूजिंग अप दे प्लोईंग इस मिट्टी है उस मिट्टी को लूज कैसे करते हैं इस मिट्टी के हलके हलके बारिक बारिक टुकड़े कैसे किया जाते हैं तो यह होंगे फ्लोईंग से खेद जोतने से जो मिट्टी होती है उसको थोड़ा बिलकुल रब कर दिया जाता है Easily के बना दिया जाता है जिससे वो मुलाइम हो जाती है जिसमें जो भी हम Beads बहँना चाहते हैं जो भी हम Plant उगाना चाहते हैं तो चुक्ति हो अच्छ तरीके से Woo कर पाए तो यह सारी उसको Condition कराते हैं Pょम ग्लाइट 10 कनििशन के दौरा ही जो पलोईंग में यूज किया जाते हैं जिसके आपर करती लेकिन पराने समय में भूलाकार्स जो बयल होते थे उनसे भी हम खेतों की जिताई किया करते थे बेरियस तूल्स लाइक प्लो तो हो कल्टिवेटर ब्रेक स्वेल तू साइज ऑफ ग्रेंज दिस हेल्प्स प्रॉपर अब जैसे मित्टी है उस तरीके से हम जो प्लो के टूल्स हैं उसको यूज करते हैं सो उनको भी मिक्सिंग करने के लिए हम टूल्स का यूज करते हैं अब सबसे पहले बात करेंगे प्लो यानि हल कैसा होता था हल जो होता था वो एक लकड़ी की रोड या लट्था टाइप का होता था जिसमें आइरन की एक प्लेट लगी होई होती थी जिसको बैलों से जोड कर खीचा जाता था उसको प्लो या हर बोलते हैं अब जो इसमें प्रिजंट टाइम में हम यूज करते हैं और लिखा भी यह दिखिए काल्टीवेटर नावादेस फ्लो इंग सेर कंसेस्ट अब दा सीरीज ऑब ब्लेड नोन आइज दा कल्टीवेटर जिसमें ब्लेड की लंबी लंबी सीरीज लगी होई होती है जिसको इसके बाद बात हम करेंगे लेबलिंग की लो फिल्ड है बिग पीस of soil called the crop it called it is very much required to label up the soil before sowing seeds this is done by using a leveler अब हम जो भी खेत होता है जो भी खेत जोता जाता है उसके लेबलिंग की जाती है लेबलिंग यानि जिसको हम पाटा लगाना बोलते हैं तो ये ट्रेक्टर से या एक किसी भी चीज से किया जाता है तो जिसमें हम जो भी जोते हैं जो स्वाइंग करते हैं वो अच्छी तरीके से एक लेबल में रहते हैं जिनका एक लेबल अच्छा रहता है तो जिस तरीके से वो अच्छी तरीके से ग्रो कर पाते हैं इसके बाद आती है manuring, manuring क्या होती है, manuring में जब हम sowing करते हैं तो उसमें हम soil की fertility अच्छी रहें, इसलिए हम उसमें अच्छे-च्छे manure डालते हैं, यूरिया हो गया, पुटास हो गया, एनपीके हो गया, ये manure मिला जाते हैं, ताकि हमारी जो crops है बहुची तरीके से fertile रहे, ह more crops, simultaneously in the same field in a definite pattern, a few raws and off-bun crops alternate with a few raw and few raw of a second crop, e.g. soya bean and maize or basra, lubia, the crops selected such that their nutrient requirements, all the requirements are different, this ensure the maximum utilization of the nutrients supplied and also prevents the pets and the disease from the spreading to all the plants belonging to the one's crops in a field, inter-cropping का मतलब ही होता है कि जैसे एक तो crop field में तो grow कर दिये, एक crop बोई दिये, उसके साथ साथ और फसलें भी बोई जाती है, तो उसको हम inter-cropping कहते हैं, जिस तरीक में खन्ने में लोगिया लगा दी या उडद लगा दी इस चीज इंटर-cropping कर लाती है, आब बात करेंगे क्राप रोडेसन क्या होता है? क्रोप रोडेसन कि बात करेगे तो इंटर क्रोप पिन्स, क्रोप गाए जिससे ज्राइज ज़्यादा हो ज्राइज बेंशी अधिन क्रॉपसोंनी ट्रॉप्प्वूर helps we strip जमीन इसक्राइज परफीन रहता है उसी जमीन में किसान जो है वह एक ही पसल सीजन के कोर्डिंग करते हैं अब जैसे माल लिया ठंड आ गई तो गेहूं बो दिये फिर गेहूं जब गर्मियों में कट जाते हैं गेहूं कटने के बाद फिर कुछ दिन के बाद धान लगा दिये जाते हैं तो इस तरीके से क्रॉप का रोटिसन चलता रहता है जमीन है जो लैंड वो सेमी रहती है एक ही जमीन में different different type की फसले उगाई आती है different different सीजन के अकौर्डिंग तो इसी को हम क्रॉप transition कहते हैं उम् impat करते हैं कि ये सारी चीज़ें आपको समझ्झ में आ गयी होंगी आप बात करेंगे field fellow It means leaving the field rest for the seizing after the harvesting one crop अब फील्ड फैलो का मतलब यह होता है कि जैसे माल लिया ग्यहूं कट गया ग्यहूं कटने के बाद खेत जो है वो एक दो महीने के लिए स्री छोणा जाता है जिसके कार उसमें अच्छी तरीके से हवा लग सके और अच्छी तरीके से उसमें संलाइड भी लग सके तो यह सार अजियो बैकटर्स और माइक्रो जिया उस तो प्रेपर बायो फर्टिलाइजर विच इंप्रोड़ दास्वेल फर्टिलेटी यह जो हैं यह क्या करते हैं यह यह प्रद्टियर जो हैं रिफर्टिलेटी को इन्घ्रीस कर देते हैं तो इसलिए यह यह भी हमारे लिए most usable है, most benefits प्रदान करते हैं, अब बात करेंगे leguminous plants, अब leguminous plants क्या होते हैं, the leguminous plants contribute to the swell about the 150 to 750 per kg acre of nitrogen, अब leguminous plants यह होते हैं, जो कि 150 to 170 kg acre में nitrogen को produce करते हैं, तो यह leguminous plants होते हैं, कुछ plants ऐसे होते हैं, जिनको बोने से, जिनको लगाने से, swell की fertility बढ़ जाती है, swell में ammonia की मात्रा, swell में nitrogen की मात्रा बढ़ जाती है, जिसके कारण जब crop को grow किया जाता तो अच्छी productivity देती है, तो यह plants, leguminous plants कहते हैं, अब बात करेंगे, irrigation की, सिचाई की, water is important for the proper growth and development of the flowers, fruits and seeds of the plant, it is absorbed by the root, along with the water, minerals, fertilizers, also absorbed by the root, पानी जो है, वो फसलों में या plants में लगाते हैं, उसके proper grow करने के लिए, उसमें proper तरीके से flower आने के लिए, fruits आने के लिए, और उसकी fertility जो है, वो productivity जो है, वो continue बनी रहे, तो उसके लिए हम उसको समय समय पर irrigation करते हैं, पानी देते हैं, सिचाई करते हैं, अब बात करेंगे source-up irrigation, अब source-up irrigation, बहुत सारे source-up irrigation होते हैं, जैसे पराने समय में लोग तालाप कुओं या नहरों से उसको irrigation किया करते थे, अब जैसे जैसे modern days आया, जवाना बढ़ा तरसे तरसे irrigation के साधरमी बढ़ते चलेगा, जैसे टेओल हो गया, पंप हो गया, ये सारे चीजों से आप इरिगेशन करते हैं अब बात करेंगे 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 बात पहते हैं उसे का इनसेक्टों को नुखसान पहुचानें तो ऐसे तरीके तरीकें जो अड़ी को नुखसान पहुचाएं तो यही मेतध्स होता है ये तरीकें होते जिसको biological methods कहते हैं अब बात करें crop protection crop production का जिसे production सही परदलता है कि हम किस तरीके से किसी चीज़ का रखखाप करेंगे crop में आ गया तो crop किस तरीके से हम रखखाप करेंगे अब जैसे malia rodrants and insects eat other damage in the crop जिसे चूहे हैं या बहुत सारे insects हैं जो crops को damage कर देते हैं खराप कर देते हैं अब जैसे टिडडी दल होता वो भी हमारी फसलों को खराप कर देता है तो ये सारी चीज़े ना लगें ये सारी चीज़े हमारी crops पे ना effective हों तो इसलिए हम बहुत सारी इनको protection करते हैं उचित मात्रा में fertilizer, manure डालते हैं ताकि जो हमारी crops है वो disease से बची रहे और हमें ज़्यादा से ज़्यादा productivity प्रदान करें following chemicals are used अब बहुत सारे chemicals हैं जो हम use करते हैं जैसे insecticides DDT है या BHC है तो ये सारी चीज़े हम use करते हैं अब fungicides होते हैं sulfur है, copper है, sulfates है zinc sulfide है zinc phosphorus है, ये सारे चीज़े हम swell के fertility को बनाया रखने के लिए करते हैं जिससे हमारी crop है जो बची रहती है और हमें ज़्यादा से ज़्यादा लाब होता है advantage of using pesticides अब advantage of using pesticides के मतलब क्या होता है कि pesticide use करने से हमें क्या-क्या advantage होते हैं अभी तो हम बात करेंगे इनके advantage क्या-क्या है food production increase because these chemicals kills pets and insects हम जो pesticide लगाते हैं तो जो plants है या जो crops हैं उनमें जो insects होते हैं वो मर जाते हैं और जिससे हमें ज्यादा से ज्यादा food crop crop होता है it improves the quality because crops are not half eaten by them and there are no bore and holes in them जब भी हम यह सारी चीज़ें के use करते हैं तो हमारी जो grains होते हैं जो अनाज होते हैं तो उनको कीड़े नहीं खाते हैं उनमें holes भी नहीं होते हैं और वो पूरे के पूरे अच्छे रहते हैं अब बात करेंगे disadvantage क्या होते हैं जो हम crops को बचाने के लिए फसलों को बचाने के लिए insecticides का use करते हैं तो उनकी जितने फायदे हैं उतने नुकसान भी हैं तो नुकसान क्या हैं तो जैसे मालिया जो है हमारा जो food crops है वो हमारी food chain को भी effectively करता है और हमारी जो grains हैं उनको भी चहरीला बनाता है और हमारी Felt Fertility को भी कही ना कही नुखसान पहुंचाता है. तो हमें कम से कम मात्रा में Pestricide का यूज गर साइगा जाएए. ज्यादर से जादर हमें हरी Khad का यूज गर से जाए. Harvesting Harvesting का मितलब फसलों को जब हमारी फसल पक जाती तो किस तरीके से हम उसका कॉता कटा करते हैं इनि काटना फस्लों को काटना ही हार्वेश्टिंग कलाता है in cutting of the crop when it is ready is called the harvesting जब फस्ला पर एड्वेश्टिंग हो जाती है तब हम इसको काटते हैं यही process harvesting कलाता है और यह harvesting जो है बहुत सारे method से की जाती है लोग करते हैं और इनके लिए आते हैं और मॉडरी में तों हार्वेस्टिर लो यूज़ करते हैं की का की कि अइस निकाल लिया जातर है कि बहूसा बनके अलग ego संभ अनिकाल ली आजाती गालते थेक्षर क्रते जा दैखि 묶त हुआ बाड़ी मंत्रा में यूज लिये है इसके बाद बात करेंगे हम स्वाइंग सीड्स अब बीजों को किस तरीके से बॉया जाता है स्वाइंग साथ लिस ना बॉया जाता है जो सीड्स होती है जो ज्यादा तर हम ग्रेन इस्ट्र करके है उसमें से अच्चे-च्च बीजों को निकाल लेते हैं उसके बाद हम उसको सो करते है हैं तो बीच वोने का जबीच करने का बहुत सारी तरीके होते हैं लोग Tractor और आपको परदयार करेंगे तो लोग प्रिदियों का जो रो होती यह थी वो एक रेगलर रहती है और जैसे अगर हाथों से सो करते हैं तो वो एर्रेगलर हो जाता है सब्सक्राइब ट likes और एपिट खोथे हैं टेसी स разм किन फट रहे से खाक। अर्थवश्ट नेटरियंट से और टन या ARTHWAMS Swarm भूद देते concept तो वो क्या करते हैं इस इन जो बेस्ट होते हैं अनिमल बेस्ट को खाने के बाद उस बेस्ट को अच्छा बना देते हैं जो स्वेल के लिए यूजेबल होता है यूजफुल होता है अधर में सब्सक्राइब आपको कि मिक्स जो मिक्स खेती होती हो किस तरीके से करते हैं यह सिचाई के सिस्टम है कि लोग किस तरीके सिचाई करते थे यह डेकली है यह चैन पंप है यह पुली सिस्टम है जैसे जैसे जमाना बड़ा तैसे तैसे ही सिचाई के जो सिस्टम थे वो चेंज होते चले गए अब फ़रो इरिगेशन क्या होता है वोटर इंटर्ड ऑफुद्ध अब नेस सिस्टम क्या आ गए शिचाई करने के फ़रो इरिगेशन बैसिन इरिगेशन वाटर इंटर्ड फ्यल्ष्ड थो धे फोरोर्य चैनल्स में ड़्यट्व लिट्वीन तो रोज अब प्लांट्स प्लांट इज प्लांट इस प्लांट water को छोड़ देते हैं और इसके कांट जो पानी है वो प्लांट अब बेसन इरिगेशन क्या होता है इस यूटिलाइज़ ओनली फॉर दा पैडी क्रॉप दे एंटर फिल्ड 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 बिडब बाटर मेड ओवर फ्लेड कुछ फसलें ऐसी होती जिनमें ज्यादा पानी की मात्रा ज्यादा पानी की जूरुत पर थी तो उनमें उसके अलग तरीके से हम इरिगेशन को करते हैं इसके बाद बाद या ते स्पिंख्रक करती है कि यह जू जितनी फदले है उसमें जिस्च्पपाउ की भिखेरती रहती है और पानिंग का बेस्ट ना होकर सीधे पत्तियों या प्लांट्स के उपर पहुंचता है जिससे क्या होता है कि जो वाटर है जो बेस्ट नहीं होता है या ऐसी फसलों में स्प्रिंकलर सिस्टम का यूज करते हैं जिनमें कम पानी की जरूरत होती है अब drip system क्या क्या होता है waterfalls drop by drop just add a position of the roots drip system यह होता कि जो plants में होते हैं उनमें drop बूंदों के according पानी गिराया जाता है जैसे garden हो गए या और भी plants हो गए जिसे हम अपने फूलों में क्यों सा जब पानी लगाते हैं तो किस system से लगाते हैं अब बात करेंगे बीडिंग अभी मैंने पहले भी थोड़ा बताया था अब फिर sex plan कर किये दे रहे हैं बीडिंग यह होता है कि जो भी हमारे bestage plants होते हैं उनको अलग किया जाता है removal of the beading unwanted plant may grow naturally around with the crop यानि ऐसे plants जो naturally crop के साथ grow कर जाते हैं तो उनको हम अपनी crop से निकाल कर अलग करते हैं यही process beading कराता है beading बाइदा using equipment अब beading जो है वह बहुत सारे equipment उसमें use किया जाते हैं जैसे hand pulling हाँ से खीच कर plants को निकालना अब कुछ plants जो जिनका इतना मजबूत नहीं होता वो तो हाँ से निकल आते हैं लेकिन कुछ plants ऐसे होते हैं जो हाँ से नहीं निकलते हैं तो जिनके लिए tools का use करते हैं खुर्पी हो गया या फाउडा हो गया यह सारे चीज़ें beading में use कियाती है उसके बाद using beading sites खरपतबार ना सक बहुत सारे चीज़ें जो हैं तो उनको भी use करते हैं beading sites के लिदा बीउट example 2,4-D di-chloro-phenoxy acetic acid 2,4-D mcpa chloro-methyl phenoxy acetic acid या blue chur यह सारे चीज़ें को हम use करते हैं तो यह तो बात थी हमारे beading की इसके बाद में हम बात करेंगे crop production तो बताई चुके हैं आपके हारवेस्टिंग भी बता दिया है throwstring भी बता दिया है इसके बाद में आता है हमारा storage अब storage क्या होता जो फसल हमारे लिए या जो crop हमारे लिए मिला है जो grain हमारे लिए मिला है तो उसको हम अपने घर में या तो bags होते हैं या steel के या iron के जो बड़े-बड़े bags होते हैं तो उनमें हम consume कर लेते हैं उनमें store कर लेते हैं रख लेते हैं आगे के लिए Before the storage the grain had to be dried to prevent the growth of the micro-organism जब फसल कटके आती है तो उसमें हम थोड़ा धूप लगाते हैं सुखाते हैं सुखाने के बाद हम उसको store कर लेते हैं पैक कर लेते हैं दे आर ड्राइड इन दा sun and then packed in the bags winds before the storing in the granaries this help to reduce the some extent damage caused by the rodent यहीं सडने से गलने से यह सीजें बचाती हैं और उसमें कुछ ऐसी चीजे भी मिला के रख देते हैं अब फूड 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 इस रिच इन प्रोटीन and it is source of carbohydrates and fats also ऐसा फूड जो हमें जानबरों से मिलता है उसमें अधिकतर मात्रा में प्रोटीन भी होता है carbohydrates भी होता है फैट भी होता है जैसे milk हो गया अनिमल हस्वेंटरी क्या होती है animals here at home or a farm terms have to provide with the proper food shelter and care to improve their breed and to meet the demands of the growing population for the important factors of animal the breeding feeding यह सारे जो है वो एनिमल्स को प्रड़क्ट करने के अधिक मात्रा में प्रड़क्टिविटी जैसे दूद है दूद के प्रड़क्टिविटी बराने के लिए लोग अपने घर में डेरी खुलते हैं और जैसे हमारा एग्स है एग्स के प्रड़क्टिविटी बराने के लिए लोग oyster far 15 दो ये जो है यह यहीं फूड कर्लाटे हैं जो हम tähän एनिमल से भी से विद् THOM detain कर आते हैं तो आसा करते हैं पूरे लाउससा पोर ञाया होगा के और पूलिस वीडियो के देखेर अगर अगर फिर भी कोई को ही रहाती तो मुझे कमेंट करके बताएगा ना विसु आल दा वेस्ट